दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं cricket india और हमारे साइड में है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की पूरी टीम, जिनका IPL 2023 में आगाज तो काफी शानदार हुआ था, लेकिन बीच में इस टीम को लगातार कुछ हार मिली, जिसके बाद टीम की कंडीशन थोड़ी सी खराब हो गई थी। लेकिन पिछले एक दो मैच में जबरदस्त परफॉर्मेंस करके IPL 2023 में एक बार फिर से आरसीबी की टीम ने जबरदस्त कमबैक किया है। IPL 2023 के playoffs की जो रेस है फिलहाल काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो चुकी है, जहां पर टीमें क्वालिफिकेशन के लिए पूरी एडी चोटी का जोर लगाकर IPL 2023 में अपने महामुकाबले खेल रही है। अभी तक केवल एक ही टीम गुजरात टाइटंस की टीम IPL 2023 के playoffs में क्वालिफाई कर पाई है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम फिलहाल एक बहुत ही बड़ी मुसीबत में है, जिसके चलते playoffs का सफर इस टीम के लिए काफी ज्यादा मुश्किल होने वाला है। इस टीम के पास केवल एक ही रास्ता बचा है, जिसके चलते आरसीबी की टीम अभी भी टाटा IPL 2023 के playoffs में क्वालिफाई कर सकती है। और इस वीडियो में हम आरसीबी टीम के उस पूरे वे को, पूरे सिनेरियो को बिल्कुल अच्छी तरह से डीपली एनालिसिस करने वाले हैं, इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। तो आपका समय यहां पर बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करेंगे, डायरेक्ट अपने टॉपिक पर आते हैं। तो सबसे पहले हम टाटा IPL 2023 में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर टीम के परफॉर्मेंस पर नजर डालते हैं। तो आरसीबी टीम के परफॉर्मेंस को आप सभी लोग साइड में मेरे स्क्रीन पर बिल्कुल क्लीन एंड क्लियरली देख पा रहे होंगे, जहां पर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम ने अभी तक कुल 13 महामुकाबले खेले हैं, जहां पर 7 महामुकाबलों में इस टीम को जीत मिली है, 6 महामुकाबलों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है और फिलहाल इस टीम के पास कुल 14 पॉइंट्स है। इस टीम का नेट रन रेट भी काफी शानदार है, फिलहाल पॉजिटिव में है। पिछले महामुकाबले में राजस्थान रॉयल्स को इन्होंने जबरदस्त तरीके से हराया था, उसके बाद इनका नेट रन रेट काफी ज्यादा इंक्रीज हो गया था। IPL 2023 की जो नई नवेली पॉइंट्स टेबल है उसको आप सभी लोग मेरे साइड में स्क्रीन पर बिल्कुल क्लीन एंड क्लियरली देख पा रहे हैं, जहां पर भाई आपकी गुजरात टाइटंस क्वालिफाई कर चुकी है। बाकी सभी टीमों के बीच रेस यहां पर जारी है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम फिलहाल पॉइंट्स टेबल में चौथे नंबर पर है, जहां पर भाई एक जबरदस्त परफॉर्मेंस, ऐसा बोल सकते हैं भाई एक जबरदस्त कमबैक यहां पर इस टीम ने किया है। लेकिन इसके बावजूद यह टीम IPL 2023 के playoffs में थोड़ा सा मुश्किल क्वालिफाई करती हुई नजर आने वाली है। इस टीम के पास केवल एक ही तरीका बचा है। चलिए उस पूरे सिनेरियो को हम बिल्कुल अच्छी तरह से एनालिसिस करते हैं। तो आपको बताना चाहूंगा कि IPL 2023 में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम का केवल एक ही महामुकाबला बचा हुआ है, जो table topper Gujarat Titans team के साथ होने वाला है। मैच काफी जबरदस्त होगा, लेकिन आरसीबी टीम के लिए जो फर्स्ट कंडीशन है वो यही है कि भाई सबसे पहले तो इस टीम को हर हालत में गुजरात टाइटंस के खिलाफ जीत दर्ज करनी पड़ेगी और भाई जीत भी यहां पर अच्छे मार्जिन के साथ करनी पड़ेगी, क्योंकि भाई आपकी राजस्थान रॉयल्स यहां पर कंपटीशन में, आपकी मुंबई इंडियंस कंपटीशन में है, जिसके चलते बहुत ही बेटर रन रेट इस टीम को अपना बनाना पड़ेगा कि अच्छे गैप के साथ यहां पर इस टीम को गुजरात टाइटंस के खिलाफ जीत दर्ज करनी होगी। लेकिन केवल उससे भी काम यहां पर नहीं चलने वाला है। एक और कंडीशन यहां पर तैयार हो रही जिससे आपकी आरसीबी की टीम सेफली क्वालिफाई कर सकती है, आपकी चेन्नई सुपर किंग्स या फिर लखनऊ सुपर जायंट्स, इन दोनों में से किसी एक टीम को अपने नेक्स्ट महामुकाबले में हारना पड़ेगा, तभी यहां पर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु टीम के IPL 2023 के playoffs के लिए चांसेस बन सकते हैं। तो फिलहाल आरसीबी टीम का सिनेरियो कुछ इस तरह का तैयार हो रहा है, लेकिन आपके मुताबिक आरसीबी टीम क्वालिफाई कर पाएगी या नहीं, आपको क्या लगता है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। फिलहाल की वीडियो में बस इतना ही। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए भी subscribe cricket India. Thanks for watching.